bhagalpur Babarganj थाना क्षेत्र के रामनगर कॉलोनी में मंगलवार की सुबह अचानक तीन लोगों की संदिग्ध स्थिति में मौत हो गई। एक साथ तीन लोगों के मौत की सूचना मिलते ही पूरे इलाके में कोहराम मच गया और लोग तरह तरह की चर्चा करने लगे। स्थानीय लोग कोरोना से मौत की आशंका से काफी सहमे हुए हैं। वहीं घटना की सूचना मिलते ही स्वास्थ्य विभाग की टीम एवं बबरगंज थाना पुलिस मौके पर पहुंची और मृतक के परिजनों से घटना के संबंध में जानकारी ली, जिसके बाद स्वास्थ्य विभाग की टीम के सभी सदस्य वापस लौट गए। मृतकों की पहचान रामनगर निवासी दयानंद झा की पचास वर्षीय पत्नी मृदुला देवी, अस्सी वर्षीय भूदेव यादव और पचहत्तर वर्षीय सावित्री देवी के रूप में हुई है। जानकारी के अनुसार सावित्री देवी और भूदेव यादव की तबीयत पूर्व से ही खराब थी। वहीं मृदुला देवी की मौत अचानक हो गई। स्थानीय शंभू कुमार राय ने बताया कि एक तरफ देश में कोरोना महामारी का संकट चल रहा है, तो वहीं दूसरी ओर अचानक हुए मौत से कोरोना की आशंका व्यक्त की जा रही है। उन्होंने कहा कि स्वास्थ्य विभाग के कर्मी ने किसी प्रकार का कोई सैंपल नहीं लिया और मौखिक पूछताछ कर चले गए। वहीं प्रीति कुमारी ने बताया कि एक साथ तीन लोगों की मौत से पूरे इलाके में दहशत का माहौल बन गया है। अब सबसे बड़ा सवाल यह है कि जब स्वास्थ्य विभाग की टीम मौके पर पहुंची तो मृतकों के शव का सैंपल क्यों नहीं लिया, जो जांच का विषय है।
हुआ यही था कि हमारे घर के बगल में रामनगर कॉलोनी है, जहाँ पर कि तीन आदमी देखा गया है कि अब वो किस किस कारणवश मरे हुए हैं या वो कोरोना संक्रमित है या क्या है वो तो हम नहीं कह सकते हैं। लेकिन हमारा यही कहना है कि अब अभी जो महामारी फैली हुई है कोरोना वायरस की वजह से सभी आदमी डरे हुए हैं। इस वजह से हम यही कहना चाहेंगे कि ये जो भावना और डर आदमी में बस चुका है, क्या यही संक्रमण के वजह से क्या उन तीनों का मौत हो गया?
तीन आदमी एक साथ डेथ किए यहाँ नौ से दस के बीच में। एजेड थे, जिसमें से दो तो हो सकता है कि बीमारी से मरे हों, लोग लग रहा था कि बीमार हैं, मर भी सकते हैं। एक तीसरे आदमी के बारे में भी अचानक हम लोग जाने की डेथ हो गया और उनके घर वालों का जो है सो स्टेटमेंट बार बार में बदल रहा था। कभी बोल रहे थे कि सर्दी खांसी था, कुछ नहीं था, कभी कह रहे थे कि देहात में दर्द हुआ, कभी बोले सीने में दर्द हुआ। तो इससे अभी जो माहौल है उससे हम लोगों को लगा कि कुछ दिक्कत है। अब फिर पता नहीं जैसे भी हो, उसमें बात मीडिया में गई, प्रशासन के लोग भी आए, मेडिकल टीम भी आई, लेकिन जांच वगैरह कुछ हुआ नहीं।
कोरोना वायरस से बचाव को लेकर स्वास्थ्य विभाग की ओर से हाउस टू हाउस सर्वे कराया जा रहा है। वहीं सर्वे को लेकर समाज के लोगों में विभिन्न प्रकार की भ्रांति पैदा हो गई है और लोग स्क्रीनिंग कराने से बचने का प्रयास कर रहे हैं।
bhagalpur के भी कुछ मोहल्ले में लोग स्वास्थ्यकर्मी और डॉक्टरों का सर्वे में सहयोग नहीं कर रहे हैं, जिसकी शिकायत लगातार जिला प्रशासन को मिल रही है। वहीं इन शिकायतों को गंभीरता से लेते हुए जिलाधिकारी प्रणब कुमार मंगलवार को मुस्तफापुर और कुप्पा घाट इलाके में डब्ल्यू एच ओ की टीम के साथ पहुंचे और घर घर जाकर लोगों से स्क्रीनिंग नहीं कराने का कारण पूछा। इसके बाद डी एम ने लोगों को सरकारी दिशा निर्देश की जानकारी दी और कहा कि कोरोना को तभी मात दिया जा सकता है जब आप सर्वे में स्वास्थ्य कर्मियों का सहयोग करेंगे। डी एम प्रणब कुमार ने कहा कि जो लोग अब भी स्वास्थ्य जांच कराने में सहयोग नहीं करेंगे या हेल्थ टीम से अभद्र व्यवहार करेंगे, उन पर सख्त कार्रवाई की जाएगी।
देखिए, ये शहर के सभी वार्डों में हम लोग door to door, house to house survey करा रहे हैं, ये देखने के लिए कि किसी भी व्यक्ति को, परिवार के सदस्य को खांसी, सर्दी, बुखार या सांस लेने में तकलीफ जैसा कोई सिम्टम यदि है तो उसकी जांच करा करके आवश्यक कार्रवाई की जाएगी। और ये सभी के बचाव के लिए ज़रूरी है, इसलिए मेरी सभी लोगों से अपील है कि जो door to door, house to house survey कर रही है टीम, उसका पूरा सहयोग करें। किसी तरह के भी लक्षण इस तरह के हैं तो लोगों को, जो टीम के लोग हैं उनको जानकारी दें, क्योंकि बचाव, सुरक्षा ये सबसे महत्वपूर्ण है कोरोना वायरस के संक्रमण को रोकने के लिए। और यदि कोई लक्षण पाए जाते हैं तो दोबारा फिर डॉक्टर्स की टीम आकर के उसको आइडेंटिफाई करती है कि किस तरह के लक्षण हैं, इसमें चिकित्सा की आवश्यकता है या नहीं। तो आपके परिवार के बचाव के लिए, आपके अपने बचाव के लिए टीम को सही सही जानकारी देना बहुत ज़रूरी है। सभी लोग।
कोरोना वायरस से बचाव के लिए डोर टू डोर bhagalpur में सर्वे कराया जा रहा है, लेकिन कुछ मोहल्ले के लोग जिला प्रशासन का, स्वास्थ्यकर्मी का सहयोग नहीं कर रहे हैं। उसको लेकर जिलाधिकारी प्रणब कुमार अभी कुप्पा घाट इलाके में आए थे और लोगों से मिले। जो लोग सर्वे में सहयोग नहीं कर रहे थे उनसे जिलाधिकारी प्रणब कुमार ने अपील की कि आप सर्वे में स्वास्थ्यकर्मियों का सहयोग करें, तभी कोरोना वायरस को मात दिया जा सकता है, तभी कोरोना वायरस को हटाया जा सकता है। कुछ मोहल्ले के लोग स्वास्थ्यकर्मियों स्वास्थ्यकर्मी जो मोहल्ले में आ रहे थे जांच करने के लिए, उनको उनको सहयोग नहीं कर रहे थे और यह कहकर लौटा दिया जा रहा था। विभिन्न प्रकार के तर्क दिए जा रहे थे कि हम जांच क्यों कराएंगे, लेकिन जिलाधिकारी प्रणब कुमार कुप्पा घाट इलाके में खुद पहुंचे और लोगों से अपील की कि आप जो है तो स्वास्थ्यकर्मी का सहयोग करें और आपकी सुरक्षा के लिए, कोरोना वायरस से बचाव के लिए यह यह अभियान डोर टू डोर सर्वे कराया जा रहा है। SILK TV भी आप लोगों से अपील करती है कि जिला प्रशासन का, स्वास्थ्यकर्मियों का स्क्रीनिंग कराने में सहयोग करें। अपने सहयोगी कैमरा पर्सन सुमित के साथ सैयद इनामुद्दीन, SILK TV, bhagalpur.
किसानों की मेहनत और उनकी फसल को लूटने वाले अपराधियों की अब खैर नहीं है। खेतों में रबी फसल पकने के बाद दियारा क्षेत्र में अक्सर किसानों की फसल लूट ली जाती है।
लेकिन इसे रोकने के लिए bhagalpur पुलिस कप्तान आशीष भारती ने अलग रणनीति तैयार की है। रणनीति के अनुसार दियारा क्षेत्र में अपराधियों के विरुद्ध लगातार पुलिस अभियान चला रही है और किसानों से संपर्क में है। किसानों की फसल पर अपराधियों का कब्जा न हो, इसको लेकर दियारा क्षेत्र में कॉम्बिंग ऑपरेशन भी चलाया जा रहा है। इधर एस एस पी आशीष भारती ने कहा कि किसानों की सुरक्षा के लिए काफी संख्या में घुड़सवार दस्ता को लगाया गया है, साथ ही पुलिस गश्ती तेज कर दी गई है। वरीय पुलिस अधीक्षक आशीष भारती ने कहा कि दियारा क्षेत्र के सभी अपराधियों पर पुलिस की पैनी नजर है।
पिछले एक महीने से हम लोगों ने पुलिस जो एम एम पी के जो जवान हैं और जो घोड़े हैं उनके साथ अपने पुलिस पदाधिकारी और बल मोटरसाइकिल पर लगा करके हम लोग पेट्रोलिंग करा रहे हैं, क्योंकि ऐसा पाया गया है कि अभी विवाद का समय होता है फसल काटने को लेकर के, और तो जो अपराधी हैं या जो दबंग प्रवृत्ति के लोग हैं उनको पेट्रोलिंग के माध्यम से मैसेज दिया जा रहा है कि उनकी कोई भी जो गलत मंशा है वो नहीं चलेगी और अगर कोई गलत कार्य करने का प्रयास करेगा तो उस पर कार्रवाई होगी। और इस रणनीति के तहत हम लोग अभी तक इस प्रकार की घटना को अवॉइड करने में सफल रहे हैं।
लॉकडाउन टू में सरकार द्वारा सोमवार से कुछ आवश्यक सेवाओं के क्षेत्र में छूट दी गई है, लेकिन इस छूट के बाद bhagalpur में लोगों ने लॉकडाउन का मजाक बना दिया है। जिला प्रशासन और पुलिस प्रशासन की अपील को भी लोग दरकिनार करते हुए लॉकडाउन की धज्जियां उड़ा रहे हैं। मंगलवार को भी शहर की सड़कों पर लोगों की भीड़ लगी रही। ऐसे में कोरोना वायरस का संक्रमण कभी भी फैल सकता है। सड़कों पर बेवजह दौड़ रही गाड़ियों के सवाल पर जिलाधिकारी प्रणब कुमार ने कहा कि जो लोग लॉकडाउन का उल्लंघन करेंगे उन पर कार्रवाई की जाएगी। साथ ही डी एम ने जिलावासियों से घरों से बाहर नहीं निकलने की अपील की।
नहीं नहीं देखिए, सड़क पर किसी को भी दौड़ना नहीं है और बेपरवाह, ये आपकी सुरक्षा के लिए लॉकडाउन किया गया है। और यदि लॉकडाउन का पालन हम लोग सही से नहीं करेंगे तो फिर लॉकडाउन और आगे बढ़ाना पड़ सकता है। क्या बातें होंगी कोई नहीं जानता है। इसलिए जो लॉकडाउन बढ़ाया गया है उसमें हम लोग पूरी तरह से इस चीज़ को ध्यान रखें कि लॉकडाउन की समय सीमा की अवधि में यथासंभव घरों में ही सेफ रहें। एकदम अत्यंत आवश्यक कार्यों कार्य हो तभी घर से बाहर निकलें।
bhagalpur के kahalgaon नगर पंचायत पैठनपुरा वार्ड संख्या चार के घर में प्रतिबंधित पशु का मांस बेचे जाने की सूचना मिलते ही ग्रामीणों ने जमकर हंगामा किया। गौ मांस बेचे जाने का खुलासा होते ही इलाके में सनसनी फैल गई और आरोपी के घर के समीप ग्रामीणों की भीड़ जुटनी शुरू हो गई। लोगों की भीड़ जुटते देख आरोपी अपने घर में ताला लगाकर फरार हो गया। वहीं घटना की सूचना मिलते ही kahalgaon S D P O Resu Krishna, Kahalgaon थाना अध्यक्ष गजेंद्र कुमार, बी डी ओ विजय कुमार सौरभ, अपर अनुमंडल पदाधिकारी शंभू शरण सिंह एवं नगर पंचायत के कार्यपालक पदाधिकारी कन्हैया कुमार पुलिस बल के साथ मौके पर पहुंचे। मामले की गंभीरता को देखते हुए इलाके में सुरक्षा व्यवस्था मजबूत कर पुलिस गश्ती तेज कर दी गई, जबकि आक्रोशित ग्रामीणों को समझाते हुए अधिकारियों ने शांति बनाए रखने की बात कही और पुलिस द्वारा आरोपी मोहम्मद रिजवान उर्फ रिटन के घर का ताला तोड़कर तलाशी ली गई।
तलाशी के दौरान पुलिस को रिटर्न के घर से प्रतिबंधित पशुओं का मांस के साथ चाकू एवं तराजू बटखरा भी बरामद हुआ। इसके बाद पशु चिकित्सकों की टीम डॉक्टर अर्चना कुमारी के नेतृत्व में मौके पर पहुंची और मांस का सैंपल लेकर जांच के लिए भेजा, जबकि पुलिस ने अधिकारियों की मौजूदगी में आरोपी रिजवान के घर को सील कर नोटिस चिपका दिया। वहीं सोमवार की देर रात आरोपी मोहम्मद रिजवान को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है और मामले को लेकर प्राथमिकी भी दर्ज कर लिया गया है।
क्या आपको कान, नाक या गले में कोई समस्या है, जैसे कान बहना, सुनने में परेशानी, कान में दर्द, गले की खराश, गले में दर्द, थायराइड, नाक का मांस बढ़ना या एलर्जी इत्यादि है, तो समस्या के निदान हेतु आपके शहर में विश्व स्तरीय अस्पताल एडवांस ई एन टी हॉस्पिटल, जिसमें अति आधुनिक उपकरणों द्वारा उपचार डॉक्टर एच आई फारूक की देखरेख में किया जाता है। डिजिटल एक्सरे एवं कंप्लीट ऑडियोलॉजिकल प्रोफाइल की व्यवस्था, साउंड प्रूफ परिवेश में बेरा, ऑटो एकॉस्टिक इमिशन, टेम्पोनोमेट्री जांच की जाती है। और हाँ, एक दिन के बच्चे की भी सुनाई का आकलन किया जा सकता है। बिना तार वाली कान के अंदर लगने वाली सूक्ष्म देसी विदेशी सुनाई की मशीन भी उपलब्ध है। विदेशी मशीनों से सुसज्जित ऑपरेशन थिएटर तथा पेशेंट के रहने के लिए A C non A C general ward उपलब्ध है। चंपा नाला पुल के निकट, चंपानगर, bhagalpur.
तेज आंधी और बारिश के बाद मंगलवार को दिन के तापमान में काफी कमी आई और लोगों को तेज धूप एवं गर्मी से राहत मिली। bhagalpur के ग्रामीण क्षेत्रों में जहां तेज आंधी के साथ झमाझम बारिश हुई, वहीं शहरी क्षेत्रों में भी तेज हवाओं के झोंके और हल्की बूंदाबांदी से मौसम सुहावना हो गया। पूरे दिन मौसम की लुकाछिपी जारी रही। मौसम वैज्ञानिक के अनुसार अगले एक दो दिनों तक बारिश की संभावना है। विगत दो दिनों से मौसम के मिजाज में आए बदलाव से जहां गर्मी में कमी आई है, वहीं खेतों एवं किसानों को इसका खामियाजा भुगतना पड़ रहा है। तेज हवाओं के कारण कई जगहों पर विद्युत आपूर्ति घंटों ठप हो गई। एक ओर जहां लॉकडाउन में लोग घरों में रहने को विवश हैं, वहीं बिजली आपूर्ति बाधित होने से परेशानी और बढ़ गई है। हालांकि विभाग की ओर से कई जगहों पर बिजली आपूर्ति बहाल कर दी गई है। कोरोना महामारी के संक्रमण से बचाव के लिए bhagalpur की संस्था केंद्रीय रेलवे रेल यात्री संघ, आर पी एफ, जी आर पी एवं जिला प्रशासन के संयुक्त तत्वाधान में शहर में जगह जगह जागरूकता अभियान चलाया जा रहा है। साथ ही संस्था द्वारा bhagalpur समेत Munger, साहिबगंज, नवगछिया एवं आसपास के विभिन्न क्षेत्रों में बीमार एवं जरूरतमंदों के घरों तक निःशुल्क दवाई पहुंचाई जा रही है। संस्था के अध्यक्ष विष्णु खेतान ने कहा कि दवाई पहुंचाने का कोई सेवा शुल्क नहीं लिया जाता है, जरूरतमंदों से सिर्फ दवाई की वास्तविक मूल्य ली जाती है। साथ ही अध्यक्ष ने तमाम शहरवासियों से लॉकडाउन का पूर्णतः पालन करने एवं एक दूसरे से दूरी बनाए रखने की बात कही।
संस्था के सुमित अग्रवाल ने कहा कि किसी को भी दवाई की जरूरत हो तो वो संस्था के हेल्पलाइन नंबर नौ चार तीन एक आठ सात तीन एक पाँच आठ पर कॉल कर संस्था से मदद मंगवा सकते हैं। इस अभियान में प्रकाश गोयंका, मनोज बुधिया, कालीचरण शर्मा, मोहम्मद मिन्हाज आलम, राष्ट्रीय महिला जागरण समिति की अध्यक्ष अनुराधा खेतान समेत संस्था के कई लोग शामिल हैं। लॉकडाउन का सख्ती से पालन कराए जाने को लेकर Banka डी एम सुहर्ष भगत ने मंगलवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस किया। जिलाधिकारी ने कहा कि जनहित को देखते हुए ओ पी डी सेवा शुरू कर दी गई है और सदर अस्पताल के साथ पी एच सी में भी इमरजेंसी सेवा बहाल कर दी गई है। सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए कृषि कार्य की अनुमति दी गई है। साथ ही डी एम ने कहा कि निजी व्यक्तियों के द्वारा किसी प्रकार का निर्माण कार्य करने पर रोक है और लॉकडाउन का उल्लंघन करने वालों पर सख्त कार्रवाई की जाएगी। वहीं Banka पुलिस अधीक्षक अरविंद गुप्ता ने कहा कि लॉकडाउन को लेकर जिले में सत्रह सौ से अधिक वाहनों को जब्त किया गया है और उन्नीस लाख अड़तीस हजार रुपए जुर्माना भी वसूला गया है। एस पी ने कहा कि सोशल डिस्टेंसिंग का उल्लंघन करने वालों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की जाएगी। देश भर में जारी लॉकडाउन के बीच ऑनलाइन शिक्षा का क्रेज बढ़ गया है। इसी कड़ी में बिहार कौशल विकास मिशन के अंतर्गत छात्रों को ऑनलाइन पढ़ाई कराई जा रही है। bhagalpur के क्रिएशन ट्रेंडिंग में चौबीस मार्च से ही संचालक उत्तम झुंझुनवाला, मेघा झुंझुनवाला और बिहार कौशल विकास मिशन के रीजनल मैनेजर गणेश गुने तकनीकी सुविधा के माध्यम से bhagalpur जिले समेत बिहार के विभिन्न जिलों के छात्र छात्राओं को घर बैठे पढ़ाई करा रहे हैं। प्रबंधक कुणाल कुमार नटवर ने बताया कि ऑनलाइन पढ़ाई में छात्रों के साथ कई शिक्षाविद भी जुड़ रहे हैं। bhagalpur के सर्वश्रेष्ठ शिक्षण संस्थान क्रिएशन ट्रेंडिंग में युवा वैज्ञानिक गोपाल जी, नियोजन पदाधिकारी अभिजीत परासर समेत कई तकनीकी जानकार छात्रों का मार्गदर्शन कर रहे हैं। संचालक उत्तम झुंझुनवाला ने कहा कि बुधवार को सेंटर के छात्रों को मुंबई बी आर बी एस के एम डी रोहित श्रीवास्तव रोजगार संबंधित जानकारी देंगे। वहीं गणेश गुगे ने कहा कि लॉकडाउन में bhagalpur और कोसी के छात्रों का गूगल मीट के जरिए मार्गदर्शन किया जा रहा है।
आप सभी जानते हैं कि आ, कुछ दिनों से लॉकडाउन चल रहा है और इस लॉकडाउन के दौरान हमारे कुशल युवा प्रोग्राम के सभी सेंटर्स बंद है। तो इसी दौरान मैंने एक इनिशिएटिव लिया और bhagalpur डिस्ट्रिक्ट के लिए इनिशियल स्टेज पे एक ट्रेनिंग सेशन अरेंज किया, जिसका प्लेटफॉर्म था गूगल मीट। और इसमें शुरुआती दिनों में पंद्रह से सोलह लोग हमारे साथ जुड़े और इसका रिजल्ट धीरे धीरे मतलब बढ़ता गया। आज की डेट में ये कंटिन्यूअसली हमारा सोलह दिन से ये प्रोग्राम चल रहा है और डे डेली बेसिस पे हम सेंटर्स को मोटिवेट करते हैं, गाइडलाइंस देते हैं कि स्टूडेंट को कैसे एंगेज रखना है, कैसे गाइडलाइन देनी है।
खादी ग्राम उद्योग संघ नया बाजार में मंगलवार को सावित्री देवी फाउंडेशन की ओर से लॉकडाउन को लेकर भोजन का वितरण किया गया। संयोजक शिशिर राठौर ने कहा कि कोरोना महामारी के कारण तीन मई तक देश भर में लॉकडाउन लागू है और ऐसे में गरीब एवं जरूरतमंद लोगों के बीच पका हुआ भोजन का पैकेट बनाकर अलग अलग मोहल्ले में वितरण किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि शहर के सदर अस्पताल, मायागंज अस्पताल, रामसर, लेहरी टोला, तिलका मांझी, भीकनपुर समेत कई जगहों पर फाउंडेशन की ओर से भोजन वितरण किया गया। वहीं सामाजिक कार्यकर्ता सह जदयू के पूर्व नगर अध्यक्ष सुड्डू साई लॉकडाउन के दौरान लगातार गरीब, असहाय एवं जरूरतमंदों के बीच खाद्य सामग्री का वितरण कर रहे हैं। मंगलवार को मोजाहिदपुर मुस्लिम टोला में पचास लोगों के बीच सुड्डू साई ने वार्ड छियालीस के पार्षद शाहिद खान की मौजूदगी में राशन वितरण किया। सुड्डू साई समेत प्रोफेसर रोज, मोहम्मद राजन, मोहम्मद बबलू ने लोगों से सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करने की अपील की। इस मौके पर विकास कुमार, आंसू पटेल, मोहम्मद आजम समेत कई लोग मौजूद थे। Lions Club of Bhagalpur Prime की ओर से bhagalpur इसाकचक बुढ़िया काली मंदिर परिसर में चलाए जा रहे कम्युनिटी किचन के तीसरे दिन हजारों की संख्या में बच्चों एवं गरीब परिवारों के लोगों को भोजन कराया गया। लॉकडाउन में रोजगार ठप होने से लोगों के समक्ष भोजन की समस्या उत्पन्न हो गई और इसी को देखते हुए संस्था की ओर से सामुदायिक रसोई की शुरुआत की गई है। लायंस प्राइम के अध्यक्ष सुमित कुमार जैन ने कहा कि कम्युनिटी किचन में अलग अलग तरह के भोजन को तैयार कर सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए भोजन कराया जाता है। साथ ही कहा कि कोरोना के खिलाफ लड़ाई में सभी को एकजुट होकर काम करना होगा। इस मौके पर सुधांशु शेखर, अभिषेक डोकानिया, अनिल गोयंका, संदीप कुमार मिश्रा समेत कई लोग मौजूद थे।
लगातार इक्कीस तारीख से लॉकडाउन फर्स्ट पीरियड से ही हम लोग सेवा कार्यों में लगे हुए हैं। आज तीन दिनों से हम लोग यहाँ पे सामुदायिक रसोई कम्युनिटी किचन प्रारंभ किए हैं। इसके संयोजक लायन सुधांशु शेखर जी हैं। हम लोगों ने पहला दिन छह सौ लोगों को, ज़रूरतमंद लोगों को भोजन कराया, जिसमें दाल, चावल और आलू की सब्जी थी। दूसरे दिन लगभग आठ सौ लोगों को भोजन कराया, जिसमें खिच मसाला खिचड़ी और अचार था। आज तीसरा दिन है, जिसमें लगभग आज बारह सौ लोगों को भोजन कराया जाएगा।
लायंस क्लब ऑफ प्राइम के तरफ से विगत तीन दिनों से यह निःशुल्क भोजनालय लोगों की सेवा में चलाया जा रहा है। पर्पस एक ही है कि जो सबसे नीचे का तबका है वो भी उसको कम से कम दो वक्त की का भोजन, शुद्ध भोजन, स्वादिष्ट भोजन और शुद्ध भोजन और अच्छे माहौल में हम लोग बैठ के करा सकें।
लॉकडाउन को लेकर जन अधिकार युवा परिषद की ओर से bhagalpur के विभिन्न क्षेत्रों में गरीब, मजदूर एवं रिक्शा ठेला चालकों के बीच भोजन का वितरण किया जा रहा है। परिषद के जिलाध्यक्ष ओम प्रकाश यादव के नेतृत्व में जगह जगह मजदूरों के लिए भोजन तैयार कर परिषद के कार्यकर्ता वितरण कर रहे हैं, जबकि जिलाध्यक्ष सभी लोगों से सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करने की अपील भी करते दिखे। जन अधिकार पार्टी के मुखिया पप्पू यादव के निर्देश पर परिषद के कार्यकर्ता लोगों की मदद के लिए लगातार प्रयासरत हैं। इस मौके पर अजीत कुमार, जयप्रकाश यादव, डब्लू यादव, पिंटू यादव समेत कई कार्यकर्ता मौजूद थे।
कोरोना महामारी से बचाव को लेकर शहर में कई सामाजिक संगठन मास्क वितरण एवं जागरूकता अभियान चला रहे हैं। मंगलवार को आकाश ग्रामीण महिला विकास समिति की ओर से भीकनपुर हरिजन टोला झोपड़पट्टी में घर घर जाकर मास्क वितरण किया गया। कोविड उन्नीस से बचाव के लिए संस्था के सचिव शशिकांत झा, अध्यक्ष नीतू देवी एवं मौसम कुमार के नेतृत्व में जागरूकता अभियान के साथ साथ खाद्य सामग्री का भी वितरण किया जा रहा है। समिति के कुंदन कुमार ने कहा कि स्वयं सहायता समूह के सदस्य मास्क तैयार कर रहे हैं, जिससे कोरोना से बचाव के लिए सभी लोगों तक मास्क पहुंचाया जा सके। साथ ही कहा कि खाद्य सामग्री एवं मास्क वितरण के दौरान लोगों को सोशल डिस्टेंसिंग के लिए जागरूक किया जा रहा है। इस मौके पर संस्था के कई लोग मौजूद थे।